Hello everyone, welcome on my YouTube channel. इस वीडियो में हम syrma S G S technology company की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। इस कंपनी के शेयर प्राइस चार सौ तीन रुपये है और एक दिन में पाँच परसेंट का तेज़ी देखने को मिली। पिछले पाँच दिन में तीन परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। पिछले एक महीनों में अट्ठाईस परसेंट के रिटर्न, पिछले छः महीनों में बयालीस परसेंट के रिटर्न, पिछले एक साल में ऑलमोस्ट तीस परसेंट के रिटर्न, पाँच सालों में तीस परसेंट के रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो ऑलमोस्ट तीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। ऑल ओवर इस stock में काफ़ी तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसे यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है Chennai based engineering and design company है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सर्विस में वर्क कर रही है। और यहाँ पे बात करें solution to original equipment manufacture OEMS from the initial product concept switch volume product through the concept को क्रीमिंग प्रोडक्शन रिफर्टिलाइजेशन में वर्क कर रही है। जैसे कि आप देख सकते हो इसका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है printed circuit board assemble PCMB, radio frequency identification RFID product है। इसी के साथ साथ मदरबोर्ड एंड मेमोरी प्रोडक्ट्स में वर्क कर रही है। यहाँ बात करें कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन की तो सात हज़ार एक सौ बारह करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। stock का लो दो सौ अड़तालीस रुपये, stock का ही चार सौ तेरह रुपये। फेस वैल्यू दस रुपये की है। आरओसी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है चौदह परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी ग्यारह परसेंट है, इंडस्ट्रीज का भी एक सौ पाँच है। और यहाँ पे बात करें प्रमोटर होल्डिंग सैंतालीस परसेंट है। डेप्ट की बात करें तो तीन सौ पिचहत्तर करोड़ का डेप्ट है, यानी लो डेप्ट वाली कंपनी है। डीआईज ने काफ़ी अच्छा इन्वेस्ट किया हुआ है एट पॉइंट फाइव एट परसेंट का। इसी के साथ साथ यहाँ बात करें कंपनी के क्वार्टर क्वार्टर बेसिस रिजल्ट की तो कंटिन्यूस यहाँ पे रिजल्ट्स बढ़ते हुए देखने को मिले। उनतीस करोड़ से चौंतीस करोड़, चौंतीस करोड़ से तियालीस करोड़ मार्च 2023 में। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो year on year basis profit काफी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं, 69 करोड़, 79 करोड़, 123 करोड़। यहाँ बात करें बैलेंस शीट में कंपनी के रिजल्ट्स की जो कि काफी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिल रहे हैं। 1364 करोड़ के रिजर्व्स हैं और बोरोइंग्स की बात करें तो 375 करोड़ के यहाँ पर बोरोइंग्स है जो कि काफी कम है। इसी के साथ यहाँ बात करें कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की तो कंपनी के प्रमोटर्स काफी स्ट्रॉन्ग है। एफ आई एस के पास 4.61% के स्टेक्स हैं, डी I S के पास 8.58% के स्टेक्स है, बाकी पब्लिक के पास 39% के स्टेक्स देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे बीएसई पर stock के एनालिसिस करते हैं तो आप देख सकते हो कंपनी ने कब डिविडेंड बोनस स्टॉक स्प्लिट किया है। तो कॉर्पोरेट एक्शंस में हम देखते हैं तो कंपनी ने अभी तक कोई भी डिविडेंड बोनस स्टॉक स्प्लिट नहीं किया है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? जैसा कि आप देख सकते हो कंपनी के फंडामेंटल्स काफी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिल रहे हैं, बट लॉन्ग टर्म के लिए आपको पेशेंस रखना पड़ सकता है। जितना आप लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका पैसा उतना ही मल्टीबैगर हमें देखने को मिलता है। थैंक यू दोस्तों।